नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जाना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक साबित होती है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। आज की वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे घरेलू उपाय के बारे में बता रहे हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे तेल के बारे में बताने जा रहे हैं जिससे आपके बाल घने व काले और चमत्कार हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, कड़ी पत्ते का नाम तो आपने सुना ही होगा। कड़ी पत्ता बालों के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। खासकर यह अत्यधिक भूरे रंग के बालों के लिए और रूखे सूखे बेजान बालों के लिए यह बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। जी हाँ दोस्तों, यह जरूरी पोषक तत्वों में से एक है। कड़ी पत्ता में कुछ ऐसे जरूरी पोषक तत्व पाए जाते हैं जो बालों के लिए बेहद जरूरी है। आपने देखा भी होगा, खराब लाइफस्टाइल, सही समय पर खाना ना खाने के कारण हमारे शरीर को पूर्ण पोषण नहीं मिल पाता, जिस वजह से हमारे बालों की समस्या अनेक बढ़ती ही जाती है। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको कड़ी पत्ते के प्रयोगों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके आपके काली चमक बालों में आ जाएगी। साथ ही इसमें आपके बाल भी बढ़ने लगेंगे, बाल घने हो जाएंगे और आपके बालों को देखकर लोग कहेंगे कि काश आपके बाल भी ऐसे होते। चलिए दोस्तों, आज हम आपको बुरे बालों को काला करने का एक तेल का तरीका बता रहे हैं कि वह उस तेल को कैसे बनाएं, जो बेहद सरल है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, कड़ी पत्ते को आप सुखा लीजिए और उनके सुखाने के बाद नारियल का तेल ले लीजिए। उसके बाद इन दोनों को मिलाकर दो से तीन घंटे के लिए उबाल ले। फिर आपको यह जब ठंडा हो जाए तो आपको इसको बालों पे मालिश करनी है। फिर इसे 30 मिनट तक अपने बालों पर लगा रहने दें और इसे ऐसे ही छोड़ दें। इसके बाद आप हल्के शैम्पू की मदद से सर धो लें। महीने में 10 से 15 बार आपको यह प्रयोग करना है तो आपके बाल काले, खम्बे और लंबे हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अब हम आपको एक और विधि के बारे में बता रहे हैं। कड़ी पत्ते के साथ दही और नीम का पेस्ट बनाकर तैयार कर ले। फिर इसमें बालों पर हेयर मास्क की तरह लगाएं। फिर यह मालिश भी आप कर सकते हैं। उसके बाद कम से कम इसे बालों पर 15 से 20 मिनट तक लगा छोड़ दें। जी हाँ दोस्तों, जब ये सूखा हो जाए तो इसे हल्के शैम्पू की मदद से धो ले। आप देखेंगे कि आपके बाल एकदम भरपूर भूरे से काले होने लगे हैं। ऐसा आपको सप्ताह में तीन दिन करना है और इससे आपके बाल काले, घने व चमत्कार हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आपने देखा कि आपके बाल कितने जल्दी काले रंग के और घने भी हो सकते हैं। तो दोस्तों, आप सब भी अपने बालों की सुरक्षा करें और आप भी इस तेल का इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि हमें कुछ ऐसे वीडियोस बनाने की प्रेरणा मिलती है। मेरे इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें और मेरे इस वीडियो में बताए गए उपायों का भी उपाय ज़रूर करें और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।